कैसे नमबर फोर एक्सराइज 6.1 कैसे नमबर फोर अभी हमें इसमें से फाइंड करना है इसका LCM LCM जैसे पहले हम इंट्रोड़क्टरी बातें जो की थी HC of or LCM के बारे में उसमें हमने बच्चे सीख लिया है कि actually LCM जो होता है वो होता है product यानि multiplication of highest common factor and non-common factors तो सबसे पहले आप क्या कीजिए यह मैंने question आपके लिए लिखा है question number four का second part तो इसके अंदर आप क्या कीजिए सभी जितने भी आपको यह दिये हुए है तीनो पोलिनोमियल्स जो है इनके factors कर लिजिए तो 102 जो है वो actually 17 का divisible है और 6 का divisible है actually 2 का भी है लेकिन हम क्या करते हैं चले इसको अगर 102 को आप divide करें इसके factors निकालें तो 17 times 2 times 3 तो 17 sixes are 102 और x आप उसी तरह रहने दीजिए y की जगा पे y times y लिख लिजिए z को same रहने दीजिए यह ऐसा मैंने क्यों किया है y क्योंके y दूसरी जगा पे हमें single में नजर आ रहा है इसलिए अब 85 जो है इसके अगर आप common factors निकालना चाहें इसके factors निकालना चाहें तो वो 17 times 5 होते उसके बाद x को आप लिख सकते है x times x y उसी तरह z भी same रहने दीजिए क्योंके z की maximum degree 1 है और इसी तरह 187 187 के अगर आप common factors निकालना तो 187 जो है factorize इसको करें actually तो 187 is a multiple of 11 और multiple of 17 तो आप लिख सकते है 17 times 11 187 की जगह पे और x same रहेगा this is not x this is actually the sign of multiplication y उसी तरह रहेगा z की जगह पे आप z times z लिख सकते हैं अब इन सारे numbers को अगर आप इन सारे factors को अगर आप लिखें तो सबसे पहले तो आप इन में से देखिए जो common factors है आप देख सकते हैं हमारे पास जो पहला था वो आया है 17 times 2 times 3 x y z और उसके बाद जो दूसरा ये आपके पास factors जो आपके पास निकले उसको आप लिख सकते है 17 times 5 times x times x y z then last जो है वो है 17 times 11 17 times 11 then x then y then z तो common factor आपके पास z आ रहा है y आ रहा है और फिर उनके बाद एक x भी आ रहा है उसके बाद 17 आ रहा है तो अगर तो आपको सिर्फ HCF चाहिए होता तो इसका HCF लिखना चाहूं तो वो है HCF is equal to 17 x y z लेकिन अभी हमें क्या चाहिए इसका LCM तो LCM के लिए मैंने बताया वो multiplication होता है किसका highest common factor and non common factors तो highest common factor आपके पास ये है और उसके बाद non common factors देखिए तो आपको ये 2, 3, like 6 है, 5 है, 11 है तो इसके साथ आप ये भी multiply करेंगे 6 times 5 times 11 और यहां से भी अगर आपको कोई नजर आ रहा हो non common तो वो है X और वो भी आप यहां पर लिखिए तो ये actually आपके पास सारे का सारा क्या होगा LCM तो calculator पे आप क्या कीजिएगा 17 को multiply कीजिएगा 5 के साथ जो answer है उसको multiply कीजिएगा 11 के साथ तो वो आपके पास बन जाएगा actually 17 5s are 85, 85 times 11, X square because X यहां पर भी है और non common भी है, X square YZ 85 को आप 11 से multiply कर लिजिए तो वो आपके पास आजाएगा 850 plus 85 is equals to 935 I guess if I am not wrong then it is 935 X square YZ 850 plus 85, yes yes, तो यही होगा, तो this is the question number 5, 4 sorry, question number 5 के अंदर उनने बोला है find the LCM by factorizing of the following expressions by factorization तो बिल्कुल जैसे आपने factorize करके पहले find किया था HCF उसी तरह आप factorize करके आपको निकालना है LCM तो आपके लिए कोई एक question हम यहां पर solve करते हैं जिससे आपको LCM लेना भी असान हो जाएगा जैसे मैं पहला question ही आपके लिए try करता हूँ, x square minus 25, question number 5 है LCM आपको find करना है तो वो है x square minus 25 plus 100, x square minus 25x plus 100 और दूसरा है x square minus x minus 20 x square minus x minus 20, तो आप इन दोनों को क्या कीजिए, factorize कीजिए इनकी middle time अगर आप break करते हैं तो 100 आपके पास आना चाहिए और 100, 100 x square वो आपको पता है, आपके पास आ सकता है x square अगर minus 20 को आप minus x के साथ minus 5 x के साथ actually multiply कर दे, तो आपके पास वो positive 100 x square बन जाएगा लेकिन अगर add करते हैं तो minus 25 x ये 100 इसी तरह से ही रहने दे अब आप इन दो terms में से, पहली दो terms में से देखें तो x common आ रहा है तो x minus 20 और फिर दूसरी terms में से देखें तो minus 5 common आ रहा है वापस आपके पास x minus 20 आ जाएगा और x minus 20 अब आपको यहां से भी common bracket यहां पर भी है यहां पर भी है वो भी common आ रहा है तो यहां से खाली आपके पास x रह जाएगा minus यह आपके पास 5 रह गया तो these are the factors of x square minus 25 plus 100 इसी तरह x square minus x minus 20 के अगर आप factors निकालें तो इसकी भी middle term break की जा सकती है वो होगा x square minus 5 x plus 4 x minus 20 तो अगर आप देखें minus 5 x और positive 4 x को multiply करें तो वो minus 20 x square बन रहा है और minus 5 x plus 5 4 x आपके पास minus x आ रहा है जो के इसी term से हमने drive किये so again पहली दो terms में से x common आ रहा है x minus 5 positive 4 common आ रहा है भी तो वापस आपके पास x minus 5 आ जाएगा यहां से भी अगर आप देखें तो x minus 5 common आ रहा है और आपके पास x plus 4 रह जाएगा दूसरा factor दो यह दो factors है x minus 5 and x plus 4 factors है x square minus x minus 20 के अभी अगर आपको इन दोनों का भी just hcf चाहिए होता तो इन दोनों में से common factor देख लेते हैं वो आपको नजर आ रहा है hcf कौन सा होता x minus 5 क्योंके यह इन दोनों में common factor लेकिन चूँके हमें क्या चाहिए lcm चाहिए तो lcm is the product of common factors and non common factors तो आप देखिए फिर lcm आपके पास होगा which is lower least common factor वो है एक तो यह आपके पास common factor आ गया non common factor x minus 20 है and x plus 4 है तो आप लिखेंगे फिर x minus 5 times x minus 20 and x plus 4 are the तीनों factors आपके क्या होगे lcm तो यह था आपके पास question number 5 hope के बाकी questions भी असानी से आपके cover हो जाएंगे